Welcome to mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। इस वीडियो में हम लोग टोटल 100 प्रश्न देखेंगे फ्रेंड्स, और अभी आप लोग को MASTER VIDEO का सीरीज चल रहा है फ्रेंड्स, तो ये मेरा दूसरा MASTER VIDEO है। देखिए, जिस टॉपिक से प्रश्न पूछा जाता है वही उसी टॉपिक का कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूँ फ्रेंड्स। मुझे पूरा विश्वास है इन सभी टॉपिक से आपको एग्जाम में प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, तो पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा। रिक्वेस्ट है, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। और हिंदी का प्रैक्टिस सेट देखने के लिए फ्रेंड्स और GK GS का और ज़्यादा प्रैक्टिस सेट देखने के लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, उसको उस पर जाकर के आप कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लिया है फ्रेंड्स, उसका लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये सभी का PDF आपको टेलीग्राम ग्रुप में शाम तक सब प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका कोई भी एग्जाम देने जाइएगा तो आपको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से 2 या 3 प्रश्न पक्का पूछा जाता है। ठीक है, 2 प्रश्न तो पक्का फिक्स है या 3 प्रश्न पूछा जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इससे जो भी संभावित प्रश्न बना था उसी टॉपिक वाइज पकड़ करके मैं आपका सबका कॉन्सेप्ट क्लियर, क्लियर करा रहा हूँ MASTER VIDEO में। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का पहला सवाल आपका देखते चले, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी। देखिए ध्यान से सुनते चलिए फ्रेंड्स, ये आपका रिवीजन है, फास्ट रिवीजन कराएंगे। पहला है फ्रेंड्स कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 ईस्वी में हुई थी। किसके द्वारा हुई थी फ्रेंड्स, संस्थापक भी पूछा जा सकता है, तो ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। इससे संबंधित और क्या प्रश्न पूछा जा सकता है कि ए ओ ह्यूम को क्या कहा जाता है, तो हर्मिट ऑफ शिमला कहा जाता है। ठीक है, तो इसमें कितने प्रश्न बने, 3 बने। हर्मिट ऑफ शिमला किसे कहा जाता है, तो ए ओ ह्यूम को कहा जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे, तो ए ओ ह्यूम थे। कब किए थे, तो 1885 ईस्वी में किए थे। चलिए सवाल नंबर 2 देखिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब आयोजित किया गया था। तो देखिए प्रथम आ-, प्रथम अधिवेशन जो है आपको 28 दिसंबर 1885 की प्रथम अधिवेशन हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, और इसकी अध्यक्षता किसने किया था, तो आपको डब्ल्यू सी बनर्जी। तो पूछा जाएगा आपको कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे। इसके जो प्रथम अधिवेशन कब हुआ था, तो 28 दिसंबर 1885 ईस्वी को हुआ था। देखिए यह अधिवेशन पुणे में आयोजित किया जाना था। ये जो अधिवेशन पहला होने वाला था वो पुणे में आयोजित किया जाना था, लेकिन उस समय पुणे में बीमारी प्ले, प्लेग फैल जाने के कारण प्रथम अधिवेशन मुंबई में आयोजित किया गया था। तो ध्यान रखिएगा, इसका जो प्रस्तावित था कहाँ फ्रेंड्स आपका, तो पुणे में था, लेकिन पुणे में क्या हुआ था कि प्लेग बीमारी आ गया था, यही कारण से प्रथम अधिवेशन जो मुंबई में हुआ था। ठीक है, प्रथम अध्यक्ष कौन थे, डब्ल्यू सी बनर्जी। डेट याद रखिएगा 28 दिसंबर 1885 ईस्वी को। नोट में जो लिखा हुआ है ये भी पूछा जा सकता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की दूसरी अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था, तो प्रथम में डब्ल्यू सी बनर्जी थे और द्वितीय जो दादा भाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की थी। तो ये भी जरूर याद रखिएगा। सवाल आपको पूछा जा सकता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से कि जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 ईस्वी में हुई थी उस समय जो वायसराय कौन था, तो लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। ठीक है, अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक में अभिव्यक्त ने अभिव्यक्त किया था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और उसे मैं लेकर रहूंगा। तो ये भी पूछा जाता है किसने कहा था, तो बाल गंगाधर तिलक ने। लेकिन किस अधिवेशन में कहा था फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 ईस्वी में कहा था। ठीक है, और जो 1916 का जो कांग्रेस का लखनऊ में अधिवेशन हुआ था उसका अध्यक्ष कौन थे फ्रेंड्स? तो डॉक्टर अंबिका चरण मजूमदार थे, याद रखिएगा। 1916 का जो लखनऊ में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो अंबिका चरण मजूमदार ने किया था। तो याद रखिएगा किसमें, इसी अधिवेशन में इन्होंने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेकर रहूंगा। अगला सवाल को देखिए फ्रेंड्स, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे, पूछा जा सकता है। तो देखिए मुस्लिम अध्यक्ष में हो जाएगा आपका बदरुद्दीन तैयबजी हो जाएगा। अगला सवाल पूछा जा सकता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम यूरोपीय कौन थे, ठीक है, यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे, यानी कि या तो कह सकते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम यूरोपीय यहाँ पर अध्यक्ष होगा, ठीक है यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे या तो अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे, इस तरह से भी पूछा जाता है, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष या यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे, तो आपको जॉर्ज यूले थे। कौन थे? जॉर्ज यूले थे। अगला सवाल आपका है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, ये भी पूछा जा सकता है, तो एनी बेसेंट थी। और जो एनी बेसेंट है जो अध्यक्षता की थी कहाँ, तो 1917 के कोलकाता अधिवेशन में, ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। अगर वो पूछा जाए कि किस अधिवेशन में अध्यक्षता की थी, तो कोलकाता अधिवेशन में। और प्रथम राष्ट्रीय भारत राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, तो एनी बेसेंट थी। अगला सवाल आपका है कि प्रथम भारतीय महिला कांग्रेस के प्रथम भारतीय महिला कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने थे, ठीक है। ये तो आपका सिर्फ महिला, अगर सिर्फ महिला पूछेगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम महिला अध्यक्ष तो एनी बेसेंट हो जाएगा। लेकिन वह कौन महिला थी जिन्होंने जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष बने, जो भारतीय थी, तो आपका हो जाएगा श्रीमती सरोजिनी नायडू थी। और ये कब बनी थी फ्रेंड्स, तो 1925 ईस्वी के कानपुर में जो अधिवेशन हुआ था उसमें ये अध्यक्षता की थी। तो प्रथम भारतीय महिला पूछेगा तो सरोजिनी नायडू, और सिर्फ पूछेगा प्रथम महिला तो आपका एनी बेसेंट हो जाएगा। चलिए अगला सवाल को देखते हैं कि महात्मा गांधी मात्र एक बार कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे, ये भी बार बार रिपीट होता है। तो उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी के बेलगांव अधिवेशन में आपका महात्मा गांधी जो प्रथम बार एक बार ही चुने गए थे, अध्यक्ष चुने गए थे। एक बेलगांव कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स, आपको कर्नाटका में पड़ता है। अगला सवाल को देखें कि वर्ष 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी, ये देखिए इंपॉर्टेंट है, सुभाष चंद्र बोस ने किए थे फ्रेंड्स, उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ था। कहाँ हुआ था, तो हरिपुरा में अधिवेशन हुआ था। अगला सवाल देखिए कि वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन के दौरान सुभाष चंद्र बोस द्वारा अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद किसे अध्यक्ष चुना गया था। तो देखिए एक बार तो यहाँ सक्सेसफुल अध्यक्षता की थी फ्रेंड्स, अड़तीस में जो हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन, तो इसकी अध्यक्षता तो सुभाष चंद्र बोस ने की थी। लेकिन फिर जो वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन हो रहा था तो उसका भी अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस को बनाया गया था। लेकिन कुछ मनमुटाव के कारण क्या किया था, क्या हुआ था फ्रेंड्स, सुभाष चंद्र बोस है जो अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। तो इसके बाद है जो कौन अध्यक्ष चुने गए थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुना गया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल है कि फ्रेंड्स स्वतंत्र भारत के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो कौन थे फ्रेंड्स, जेबी कृपलानी थे। कौन थे, जेबी कृपलानी थे। अगला सवाल पूछा जा सकता है कि किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के मध्य समझौता हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए फ्रेंड्स कब हुआ था, तो लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में हुआ था, आपका नरम दल और गरम दल के बीच में समझौता हुआ था।
1907 में आपका कांग्रेस में फूट हुआ था उन्नीस सौ सात ईस्वी में फ्रेंड्स, उसके बारे में भी जिक्र करेंगे, तो हो गया था। उसके बाद में जो आपका जो समझौता हुआ था कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में, कौन सा लखनऊ अधिवेशन में हुआ था। तो सवाल इस तरह से पूछा जाता है किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच मध्य समझौता हुआ था, तो लखनऊ अधिवेशन उन्नीस सौ सोलह में। अगला सवाल है आपका फ्रेंड्स कि लगातार छह वर्ष तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, इंपॉर्टेंट है। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद है जो लगातार छह वर्ष तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। अगला सवाल है आपका फ्रेंड्स कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में नरम दल एवं गरम दल में फूट हो गई थी, तो इसमें देखिए तो सभी जानते हैं उन्नीस सौ सात ईस्वी में हो गई थी, लेकिन पूछा जाता है कि कौन सा अधिवेशन, तो उन्नीस सौ सात का सूरत अधिवेशन में। और इसकी अध्यक्षता किस किसने की थी, तो रास बिहारी घोष ने की थी। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि जो उन्नीस सौ सात ईस्वी में सूरत के अधिवेशन में फूट हुआ था, इसकी अध्यक्षता किसने किया था, तो रास बिहारी घोष ने की थी। अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए सवाल कहाँ से पूछेगा, क्षेत्र तो बहुत बड़ा है फ्रेंड्स, आप सब खुद समझ सकते हैं कि मान लिया कि ये इसमें से एक प्रश्न उठाना रहेगा, दो तीन प्रश्न पूछना रहेगा फ्रेंड्स, तो इतना सारा सवाल है तो आपको सबको पढ़ना पढ़ के जाना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए मैं MASTER VIDEO में इस तरह से पढ़ा रहा हूँ फ्रेंड्स, ताकि आपको क्वेश्चन ना छूटे। तो अगला सवाल क्या है फ्रेंड्स, हमने यहाँ तो देख लिए सूरत अधिवेशन रास बिहारी घोष ने की थी। अगला सवाल आपका है कि किस अधिवेशन में प्रथम बार जनगण जनगणमन गाया गया था, ये भी पूछा जा सकता है फ्रेंड्स। तो उन्नीस सौ ग्यारह के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। और इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो नारायण धर ने की थी, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये तो सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ ग्यारह में कोलकाता का अधिवेशन में प्रथम बार राष्ट्रगान जनगणमन गाया गया था, लेकिन इसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो नारायण धर ने की थी। ठीक है फ्रेंड्स, अगला सवाल है कि किस अधिवेशन में प्रथम बार राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम गाया गया था। तो दोनों का कॉन्सेप्ट क्लियर रखें, एक तो जनगण मन उन्नीस सौ ग्यारह का कोलकाता अधिवेशन, और अगर राष्ट्रीय गीत फ्रेंड्स जो आपका वंदे मातरम है जिसका गायन अवधि कितना है, पैंसठ सेकेंड, यानी एक मिनट पाँच सेकेंड में गाया जाता है, और बावन सेकेंड में आपको राष्ट्रीय गान गाया जाता है। तो दोनों का कॉन्सेप्ट क्लियर रखें। तो यहाँ पर कह रहा है फ्रेंड्स कि आपको कहाँ गाया गया था प्रथम जो आपका राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, तो अठारह सौ छियानवे के कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था। और इसकी अध्यक्षता किसने किया था फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट है, तो रहमतुल्लाह सयानी ने किया था, याद रखिएगा। अठारह सौ छियानवे का जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने किया था, तो रहमतुल्लाह सयानी ने किया था। अगला सवाल को उन्नीस नंबर सवाल को देखें कि किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई तथा प्रतिवर्ष छब्बीस जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय लिया गया। ये डेट भी याद रखिएगा, कब निर्णय लिया गया था, छब्बीस जनवरी को, ठीक है। तो ये लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी और इसकी अध्यक्षता किसने किया था ये पूछा जाता है, तो जवाहरलाल नेहरू ने की थी। चलिए अगला सवाल को देखते हैं कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई थी। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका ये जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से था उसका टॉपिक खत्म हो गया फ्रेंड्स, इससे ज़्यादा मेरे ख्याल से नहीं पूछेगा। और जो है तो बहुत सारे आपको पता भी होगा फ्रेंड्स, लेकिन मेन मेन पॉइंट था जो पूछने लायक था वो मैं आपको प्रैक्टिस करवा दिया। अब देखिए अठारह सौ सत्तावन के टॉपिक है फ्रेंड्स, तो इससे आपका दो प्रश्न या तीन प्रश्न पक्का पूछा जाता है। तो चलिए इसका भी कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए, ध्यानपूर्वक सुनते चलिए।
कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुई थी? तो देखिए डेट याद रखिएगा, 10 मई अठारह सौ सत्तावन के मेरठ से हुआ था, ठीक है। और इसका तत्कालिक कारण क्या है फ्रेंड्स? तो एनफील्ड राइफल, ये राइफल का नाम भी याद रखिएगा, जो एनफील्ड राइफल में चर्बी वाले कारतूस का, का प्रयोग था। ये राइफल भी पूछा जाता है कि, कि कौन सा वो कारतूस थी, राइफल का नाम था जिसमें चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग होता था, तो एनफील्ड राइफल। तो हो गया कॉन्सेप्ट क्लियर। 10 मई याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से शुरू हुआ था, राइफल का नाम एनफील्ड राइफल था। अगला सवाल पूछा जा सकता है अठारह सौ सत्तावन से विद्रोह से कि अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के नायक मंगल पांडे किस रेजिमेंट के सिपाही थे? तो देखिए चौंतीसवीं रेजिमेंट बैरकपुर पश्चिम बंगाल के आपका सिपाही थे। तो याद रखिएगा कौन सा, चौंतीसवें रेजिमेंट, कितना, चौंतीसवें रेजिमेंट, और कहाँ, बैरकपुर पश्चिम बंगाल। तो अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह के नायक मंगल पांडे किस रेजिमेंट के सिपाही थे? तो आपको चौंतीसवें रेजिमेंट के। चलिए सवाल नंबर 22 को देखिए फ्रेंड्स कि अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह का प्रतीक क्या था? इसका प्रतीक क्या रखा गया था? तो कमल और रोटी था, जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रतीक चिन्ह था। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका फ्रेंड्स कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उसमें आपका लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में आपका अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह हुआ था, याद रखिएगा। इसका PDF आपको शाम तक मिल जाएगा फ्रेंड्स, और जो कल मैंने बिहार Special किया था उसका PDF मैं वीडियो अपलोड कर करके उस पर मैं टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाकर के आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए तो यहाँ हो गया फ्रेंड्स किसके शासनकाल में हुआ था? तो लॉर्ड कैनिंग के शासनकाल में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। अब चौबीस नंबर सवाल है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? तब पामर्स्टन थे जो उस समय ब्रिटिश के प्रधानमंत्री थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय, ठीक है। अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपका है, अगला सवाल सवाल नंबर चौबीस हो गया फ्रेंड्स। अठारह सौ सत्तावन के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो पामर्स्टन था। सवाल नंबर पच्चीस को देखें कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लेने वाले सर्वाधिक सैनिक किस क्षेत्र से थे? अच्छा सवाल है। जो अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह हुआ था तो जो सैनिक भाग लिए थे तो सबसे अधिक किस क्षेत्र के थे? अवध के सैनिक सबसे ज़्यादा भाग लिए थे। कहाँ का? अवध का। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, अवध का सैनिक सबसे ज़्यादा भाग लिए थे। अगला सवाल को देखें कि लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किस महिला ने किया था? इससे तो एक प्रश्न आपको पक्का पूछा जाता है। तो देखिए सबका मैं जो मेन मेन है उसका यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया हूँ, सबको याद कर ले। तो देखिए अठारह लखनऊ से किसने किया था? बेगम हजरत महल ने नेतृत्व किया था। जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो लखनऊ से किसने किया था? बेगम हजरत महल ने। मुझे पता है फ्रेंड्स बहुत सारे सवाल का जवाब आप लोगों को पता है, लेकिन लास्ट में आपको रिवीजन बहुत जरूरी है। चलिए तो सवाल नंबर छब्बीस हो गया। सवाल नंबर सत्ताईस है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में झांसी से नेतृत्व किसने किया था? तो रानी लक्ष्मीबाई और साथ में कौन? तात्या टोपे ने। लेकिन मुख्य रूप से रानी लक्ष्मीबाई है झांसी से नेतृत्व किया था। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह कानपुर से नेतृत्व किसने किया था? तो देखिए मुख्य नेता के रूप में कौन था फ्रेंड्स? नाना नाना साहब थे, लेकिन तात्या टोपे है जिन्होंने क्या किया था? सैन्य सैन्य नेतृत्व किए थे। तो ठीक है, दोनों को देता है फ्रेंड्स, तो दोनों को याद रखिए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह अगर कानपुर से पूछे तो नाना साहब और तात्या टोपे ने किया था। तात्या टोपे ने सैन्य नेतृत्व किया था फ्रेंड्स, और मुख्य रूप से नाना साहब ने किया था वहां से। तो याद रखें। अगला सवाल पूछा जा सकता है कि अठारह सौ सत्तावन इलाहाबाद से नेतृत्व किसने किया था? तो अला जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था वो इलाहाबाद से आपको लियायत अली खान ने किया था नेतृत्व। किसने? लिया, लियायत अली खान ने किया था। सवाल नंबर तीस को देखिए, अठारह सौ सत्तावन के बरेली से किसने नेतृत्व, ये इंपॉर्टेंट है, ये बार बार पूछा जाता है, ठीक है। तो बरेली से आपको खान बहादुर खान ने नेतृत्व किया था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको ट्रिक से भी याद कर सकते हैं। जैसे बरेली एक गाना था फ्रेंड्स आपका, झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में, ठीक है। तो आप इस तरह से याद रखिए कि बरे झुमका गिरा बरेली के बाजार में नहीं कहा, बरेली के खान में गिरा, ठीक है। बरेली के कहाँ? खान में गिरा। तो इस तरह से कुछ तुकबंदी कर लिए तो याद हो जाएगा। तो अठारह सौ सत्तावन के बरेली से कि, किसने नेतृत्व किया था? तो खान बहादुर खान ने। याद रखिएगा बरेली में झुमका नहीं गिरा था, कहाँ गिरा? वहाँ के खान में गिरा था। कुछ तुकबंदी कर लीजिए। चलिए सवाल नंबर इकतीस को देखते हैं कि आपका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह दिल्ली से किसने नेतृत्व किया था? दिल्ली से, तो दिल्ली से किसने किया था? बहादुर शाह द्वितीय ने किया था, ठीक है। और वहां से सैन्य नेतृत्व कौन किया था, किसको? तो बख्त खान ने किया था, जो सैन्य नेतृत्व था। तो पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन के दिल्ली नेतृत्व किसने किया था? तो बहादुर शाह द्वितीय ने। और वहाँ का जो सैन्य नेतृत्व उस समय कौन कर रहा था? तो बख्त खान ने कर रहा था। तो ये भी जरूर याद रखिएगा, किसने? बख्त खान भी वहाँ से नेतृत्व कर रहा था। चलिए सवाल नंबर बत्तीस को देखिए। सवाल नंबर बत्तीस आपका है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह जगदीशपुर से किसने नेतृत्व किया था? ये तो पूछा जाता है फ्रेंड्स, बिहार से पक्का पूछ दिया जाएगा। तो वीर कुंवर सिंह किए थे और अमर सिंह। मुख्य रूप से कौन थे? तो आपका जगदीशपुर के जमींदार वीर कुंवर सिंह किए थे आपको, ठीक है। और साथ में कौन थे? अमर सिंह भी थे। चलिए देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स नोट्स में लिखा हुआ है कि इसके अलावा फतेहपुर सीकरी, और देखिए क्या क्या पूछा जाता है वो भी देख ले, इतना तो नेतृत्व करता हो गया। अब देखिए इसके अलावा फतेहपुर से अगर पूछा जाए कि फतेहपुर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में फतेहपुर से किसने किया था, तो अजीम उल्ला किया था। फतेहपुर से अजीम उल्ला किया था। एवं फैजाबाद से किसने किया था, फैजाबाद से नेतृत्व किसने किया था, तो मौलवी अहमदुल्ला ने किया था। तो दोनों को आप जरूर याद रखिएगा। अगर फतेहपुर से पूछे तो फतेहपुर से अजीमुल्ला हो जाएगा एवं फैजाबाद से क्या हो जाएगा, तो मौलवी अहमदुल्ला ने नेतृत्व किया था। बत्तीस का हो गया क्लियर फ्रेंड्स। चलिए सवाल नंबर तैंतीस को देखते हैं। सवाल नंबर तैंतीस आपका है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल शासक कौन था? अठारह सौ सत्तावन के समय मुगल बादशाह कौन था फ्रेंड्स? ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार ये आपको पूछा जाता है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय मुगल शासक कौन था? तो बहादुर शाह जफर था, जो उस समय मुगल शासक था, ठीक है। अगला सवाल पूछा जा सकता है आपको इससे फ्रेंड्स कि भारत का शासन ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों से हट निकाल कर, ठीक है, निकाल कर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में किस अधिनियम के तहत दे गया था? जैसा कि पता है फ्रेंड्स कि जब अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में सिपाही विद्रोह हुआ था, इससे क्या है कि अंग्रेजों की नींव हिल गई थी। इसके बाद में क्या किया फ्रेंड्स कि जो ईस्ट इंडिया के पास में शासन का बागडोर था उसको हटा कर करके ब्रिटिश के हाथों, ब्रिटिश क्राउन के हाथों में दे गया, दे गया था। तो किस अधिनियम के तहत फ्रेंड्स? तो आपका भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन के तहत, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह हुआ था, उसके बाद भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन पारित हुआ, इसी के तहत आपका ये किया गया था। तो याद रखिएगा कौन सा, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन। अगला इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, पूछा जा सकता है कि पील आयोग का संबंध किससे है? तो देखिए पील आयोग का संबंध था कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के पश्चात भारतीय सेना का पुनर्गठन के लिए इस आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। अठारह पील आयोग का संबंध किससे फ्रेंड्स? तो आप समझ गए होंगे।
कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के पश्चात भारतीय सेना का पुनर्गठन के लिए इस आयोग का गठन किया गया था, पील आयोग का गठन किया गया था। चलिए अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में कौन सा शायर अंग्रेजों का आलोचक था? ठीक है फ्रेंड्स, इसको दो तरह से पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने देखा था, कौन सा शायर ने देखा था? तो ये मिर्जा गालिब था जो उसका बहुत बड़े शायर सभी को पता है, ये उन्होंने आंखों से देखा था और अंग्रेजों का सबसे बड़ा आलोचक था मिर्जा गालिब। अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की? ये इंपॉर्टेंट टॉप मोस्ट VVI सवाल है। देखिए अधिकतर तो यह उसका विरोध किया था फ्रेंड्स, लेकिन ग्वालियर के जो सिंधिया राजवंश था ये है जो क्या क्या गद्दारी किया था, अंग्रेजों का सपोर्ट किया था ये, ठीक है, तो याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की थी? तो ग्वालियर के सिंधिया राजवंश ने सहायता की थी। सवाल नंबर अड़तीस को देखिए, किसने कहा था अठारह सौ, ये देखिए जरूर पूछा था इस टॉपिक से, किसने कहा था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई? तो पहली लड़ाई किसने कहा, कहा था फ्रेंड्स? तो वी डी सावरकर ने कहा था। याद रखिएगा किसने कहा था? वी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कही थी। याद रखिएगा वी डी सावरकर ने। सवाल नंबर उनचास को देखें, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा किसने दी थी? बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कहा था कि यह अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र है। तो कभी ये भी पूछेगा फिर इस तरह से, या कभी इस तरह से, कभी इस तरह से पूछ देगा कि किसने कहा था कि अंग्रेज अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में कि यह जो अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू और मुसलमानों का षड्यंत्र है। तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर ने कहा था। ठीक है, ये दोनों मिलकर के ये कहा था, तो याद रखिएगा। अगला सवाल आपको पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि अठारह सौ सत्तावन के बारे में तथा कहा, कहा गया था कि तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, यह किसने कहा था? तो आर सी मजुमदार ने ऐसा कहा था। ठीक है, तथाकथित याद रखिएगा, आर सी मजुमदार ने ऐसा कहा था। चलिए सवाल नंबर इकतालीस को देखते हैं। सवाल नंबर इकतालीस है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में यह किनका मत था कि यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने कहा था कि यह है जो पूर्ण रूप से एक सिपाही विद्रोह है? तो सर जॉन लॉरेंस ने कहा था। किसने? सर जॉन लॉरेंस ने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है यह पूर्णतः एकमात्र सिपाही विद्रोह है, सर जॉन लॉरेंस ने कहा था। अगला सवाल पूछा जा सकता है फ्रेंड्स। हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर बयालीस को देखिए। सवाल नंबर बयालीस आपका है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भारत के शिक्षित मध्यम वर्ग के क्या योगदान था? तो देखिए फ्रेंड्स, जो शिक्षित मध्यम वर्ग के योगदान थे वह तो ना तो विरोध किए थे फ्रेंड्स, ना तो सपोर्ट किए थे। प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। तो क्या किए थे? क्रांति में तटस्थ रहे थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इंपॉर्टेंट परीक्षा में रिपीट हुआ है कि जो अठारह सौ सत्तावन की सिपाही विद्रोह हुआ था तो शिक्षित थे और मध्य वर्ग, शिक्षित मध्यम वर्ग के लोग थे, वो उनका क्या योगदान रहा था? तो ये तटस्थ रहे थे, ठीक है। यानी किसी को ना तो सब, सब इसमें सपोर्ट किए थे और ना ही इसका विरोध किए थे। तो सवाल नंबर बयालीस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका यही क्रांति में तटस्थ रहे थे। चलिए सवाल नंबर तैंतालीस को देखते हैं। सवाल नंबर तैंतालीस आपका है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में किनका मत यह था कि यह विद्रोह केवल एक सैनिक विद्रोह था जिसका तत्कालिक कारण चर्बी युक्त कारतूस था। ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये आपको रिपीट हुआ है। किसका यह मत था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में कि यह विद्रोह केवल एक सैनिक विद्रोह था जिसका तत्कालिक कारण चर्बी युक्त कारतूस था। तो पी रॉबर्टसन का था, ठीक है, किसका? पी रॉबर्टसन का ये आपका मत था। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि कोल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। अब देखिए विद्रोह से संबंधित एक दो प्रश्न पूछा जाता है, तो कोल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो इसको बुद्धो भगत ने किया था। अब पूछा जाता है फ्रेंड्स कि जो कोल विद्रोह है जो क्यों चलाया गया था, तो देखिए कोल विद्रोह है जो आपको 1831-32 में कोल जनजाति के द्वारा अंग्रेजी सरकार के अत्याचार के खिलाफ एक विद्रोह था, तो याद रखिएगा। और इसके जो नेता कौन थे? तो बुद्धो भगत। कोल विद्रोह के नेता बुद्धो भगत थे। 1831-32 में हुआ था और कोल जनजाति के द्वारा किया गया था, अंग्रेजी सर, सरकार के अत्याचार के खिलाफ में विद्रोह किया गया था। सवाल नंबर 45 को देखिए कि सन्यासी विद्रोह का दमन करने का श्रेय किसे दिया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वारेन हेस्टिंग्स को है जो आपको सन्यासी विद्रोह का दमन करने का श्रेय दिया जाता है, किसे? वारेन हेस्टिंग्स को। चलिए सवाल नंबर 46 को देखिए। सवाल नंबर 46 से पूछा जाता है मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो मोपला विद्रोह आपका कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? तो केरल में हुआ था, केरल के आपका मालाबार तट पर हुआ था। तो याद रखिएगा कितना, 1836 से चौवन ईस्वी के बीच में आपका मोपला विद्रोह केरल के मालाबार तट पर हुआ था। और इसके नेतृत्व किसने किया था फ्रेंड्स? तो याद याद रखिएगा के एन हाजी ने किया था। इसका नेतृत्व किसने किया था मोपला विद्रोह का? तो के एन हाजी ने किया था तथा अंग्रेज किया था अंग्रेजों द्वारा नई राजस्व व्यवस्था लागू करने के विद्रोह में हुआ था। तब देखिए इसमें बहुत सारा सवाल बन रहा है, किसी तरह से अगर घुमा के पूछता है फ्रेंड्स आप बना सकते हैं कि मोपला विद्रोह क्यों हुआ था, तो अंग्रेजों द्वारा नई राजस्व व्यवस्था लागू हुआ था, इसके विरोध के लिए आपका मोपला विद्रोह हुआ था। मोपला विद्रोह कब हुआ था? तो 1836 से चौवन के बीच में। और कहाँ हुआ था? तो केरल के मालाबार तट पर हुआ था। इसके नेतृत्व नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो के एन हाजी ने किया था। और आगे है फ्रेंड्स के देखिए ये दो चरण में हुआ था। पहला चरण में तो इसका नेतृत्व किसने किया था? याद रखिएगा के एन हाजी ने किया था। लेकिन जब मोपला विद्रोह का द्वितीय चरण 1921 में हुआ था तो इसके जो नेतृत्वकर्ता थे अली मुदालियर ने किया था। तो देखिए इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है फ्रेंड्स। पहला में आपका के एन हाजी ने किया था प्रथम चरण में मोपला विद्रोह का, लेकिन जब दूसरा मोपला विद्रोह का द्वितीय चरण उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ तो इसका नेतृत्व किसने किया था? तो मुदालियर ने किया था, अली मुदालियर ने किया था। अगला सवाल को लेते हैं संतावन नंबर सवाल कि आपका राम सिंह के नेतृत्व में संचालित, ठीक है, कूका आंदोलन की शुरुआत मूलतः किसके द्वारा की गई थी? तो कूका आंदोलन से संबंधित देखिए पूछा जाता है, राम सिंह है फ्रेंड्स, और किसने किया था? तो भगत जवाहर मल ने किया था। दोनों को पूछा जाता है। तो जो भगत जवाहर मल और राम सिंह है जो कूका आंदोलन से संबंधित है, याद रखिएगा। तो यही प्रश्न है कि राम सिंह के नेतृत्व में संचालित कूका आंदोलन की शुरुआत मूलतः किसके द्वारा की गई थी? तो भगत जवाहर मल के द्वारा था। दोनों इससे संबंधित है, याद रखिएगा। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि खेड़ा सत्याग्रह बहुत इंपॉर्टेंट है। खेड़ा कहाँ पड़ता है? गुजरात में पड़ता था। खेड़ा सत्याग्रह कब और किसके द्वारा चलाया गया था? तो देखिए 1918 ईस्वी में यह सत्याग्रह महात्मा गांधी के द्वारा चलाया, महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा चलाया गया था। याद रखिए खेड़ा सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह। अब किस लिए चलाया गया था? तो फसल बर्बाद होने के बावजूद सरकार द्वारा मालगुजारी वसूल किया जाने लगा था। क्या हुआ था फ्रेंड्स, आपका जो खेड़ा गुजरात में पड़ता है वहाँ पे फसल बर्बाद हो गया था, तो उसके बावजूद ये लोग मालगुजारी वसूल रहे थे। तो इसी के लिए अठारह उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने खेड़ा सत्याग्रह को शुरू किया था। चलिए अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। अगला सवाल है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किस वायसराय के समय में पारित हुआ था? इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए 1878 डेट तो याद रखिएगा, और लॉर्ड लिटन के समय में ये वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है क्या फ्रेंड्स? तो क्या था, इस एक्ट के द्वारा क्या भारतीय समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा, लगा दिया गया था। और इसको पारित किसने किया था? तो लॉर्ड लिटन ने है जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को पारित किया था। ठीक है, अब सवाल पूछा जाता है बहुत ही इंपॉर्टेंट कि अठारह सौ जो अठारह सौ अठारह का था आपका वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, इसको रद्द किसने किया था? तो अठारह सौ सॉरी अठारह सौ अठहत्तर का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो है जो लॉर्ड रिपन ने वर्ष अठारह सौ बेरासी में रद्द कर दिया गया था। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखें। पहला हो गया फ्रेंड्स कि इसको लागू किसने किया था? तो लॉर्ड लिटन ने किया था। ये क्या था? तो भारतीय समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा गया था इस एक्ट के तहत से। अब इसको रद्द किसने किया था? तो अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी का जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था उसको लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बेरासी में रद्द कर दिया गया था फ्रेंड्स। इसीलिए अगला सवाल देखिए उससे संबंधित है कि किस गवर्नर जनरल को प्रेस की मुक्तिदाता कहा जाता है? तो लॉर्ड रिपन को भारतीय प्रेस की मुक्तिदाता कहा जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स जो कानून बनाया गया था आपको लॉर्ड लिटन के द्वारा जो एक्ट लाया गया था जिससे समाचार पत्र पर प्रतिबंध लगा गया था उसको समाप्त किसने किया था? तो लॉर्ड रिपन ने किया था फ्रेंड्स। अठारह सौ कब? बेरासी ईस्वी में। अभी देखिए हमने अठारह सौ बेरासी में समाप्त किया था। यही कारण है कि आपका लॉर्ड रिपन को क्या कहा जाता है? भारतीय प्रेस की मुक्तिदाता कहा जाता है। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि सहायक संधि का जनक किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट था। लॉर्ड वेलेजली को आपको सहायक संधि का जन्मदाता कहा जाता है, ठीक है, जनक कहा जाता है लॉर्ड वेलेजली, याद रखिए सहायक संधि। अगला सवाल आपको पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र की शुरुआत किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सोम प्रकाश नामक जो समाचार पत्र था इसका शुरुआत ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने किया था। अगला सवाल पूछा जा सकता है एग्जाम में फ्रेंड्स कि भारतीय पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? ये तो बहुत बार बता चुके हैं। तो राजा राम मोहन राय को ही अग्रदूत कहिए, पुनर्जागरण कहिए, जो भी कहिए फ्रेंड्स कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। अच्छा, राजा राम मोहन राय है जो पाश्चात्य या अंग्रेजी शिक्षा पद्धति के समर्थक थे, याद रखिएगा ये वेस्टर्न कल्चर यानी पाश्चात्य था, अंग्रेजी शिक्षा उसके समर्थक थे। और इन्होंने क्या किया था, अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अब ब्रह्म समाज की स्थापना कहाँ की थी फ्रेंड्स? तो कोलकाता में किए थे, ये भी याद रखिएगा, अब डीप में पूछा जाता है कहाँ, कोलकाता में। चलिए अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि देखिए ब्रह्म समाज किस सिद्धांत पर आधारित था, ये टॉप मोस्ट VVI है, पूछा जाता है। तो कौन, एकेश्वरवाद के सिद्धांत पर आधारित था ब्रह्म समाज। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि संवाद कौमुदी तथा मिरात उल अखबार के संपादक कौन थे, ये भी पूछा जाता है। तो ये आपका राजा राम मोहन राय के द्वारा ही ये आपका संपादन किया गया था? संवाद कौमुदी और मिरात उल अखबार। चलिए सवाल नंबर छप्पन को देखिए। सवाल नंबर छप्पन है कि आत्मीय सभा का गठन कब तथा किसने किया था? तो 1815 ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा का गठन किया था। कब? 1815 ईस्वी में। अगला सवाल को लेते हैं कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? तो मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि प्रदान की थी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका PDF मैं दे दूंगा, फटाफट आप रिवीजन कर लीजिएगा, शाम तक इसका PDF मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, वो भी कहाँ फ्रेंड्स, टेलीग्राम ग्रुप में। चलिए सवाल नंबर अंठावन को देखिए, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब और किसने की थी? तो किसने की थी फ्रेंड्स? तो अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में देवेंद्र नाथ टैगोर ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में देवेंद्र नाथ टैगोर ने की थी। चलिए अगला सवाल को लिखते हैं। अगला सवाल है कि 1875 में आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो 1875 में किसने किया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। 1828 में तो हो गया था आपका ब्रह्म समाज का फ्रेंड्स, 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। इससे सवाल और क्या बनता है, क्या पूछा जा सकता है? तो ध्यान दें, स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा लिखित पुस्तक, ये पूछा जा सकता है कि सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती। एक ये पुस्तक है जो किस भाषा में लिखा गया है? तो संस्कृत भाषा में लिखी गई थी। इसका कॉन्सेप्ट भी आप लोग जरूर क्लियर रखें। तो क्लियर हो गया फिर, स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा लिखित पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश संस्कृत के किस भाषा में लिखी गई? तो संस्कृत भाषा में लिखी गई। सही है, सत्यार्थ प्रकाश किस भाषा में लिखी गई? तो संस्कृत भाषा में। साठ नंबर सवाल को देखें कि किस मुगल समाज सुधारक को भारत, सॉरी, किस समाज सुधारक को भारत का मार्टिन लूथर किंग कहा जाता है? बहुत अच्छा टॉप में भी सवाल है। तो कि किस समाज सुधारक को भारत का मार्टिन लूथर किंग कहा जाता है? तो दयानंद सरस्वती को कहा जाता है भारत का मार्टिन लूथर किंग। अगला सवाल को लेते हैं, प्रार्थना समाज की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी? तो अठारह सौ सड़सठ, डेढ़ याद रखिएगा फ्रेंड्स, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में किसके, केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से आत्माराम पांडुरंग के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो ऑप्शन में आपको दोनों देगा, नहीं तो कहीं पे आत्माराम पांडुरंग देगा फ्रेंड्स, और कहीं पर दे देगा केशव चंद्र और आत्माराम पांडुरंग। तो दोनों मिल कर करके इसका स्थापना किए थे फ्रेंड्स अठारह सौ कब सड़सठ ईस्वी में प्रार्थना समाज का। अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स कि किस समाज सुधारक को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है? तो महाराष्ट्र का सुकरात किसे? महादेवी, महादेव गोविंद रानाडे को कहा जाता है। ठीक है, महादेव गोविंद रानाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि अठारह सौ सत्तावन में विवेकानंद द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस स्थान पर की गई थी? तो दो सवाल बन रहा है, एक तो है फ्रेंड्स आपका कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब तथा किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद ने की थी। कब? अठारह सौ सत्तानवे में। कहाँ की थी? तो कोलकाता में की थी। अगला सवाल ये देखिए, हो सकता है पक्का ये पूछा जाए, सब सही करके आइएगा कि स्वामी विवेकानंद ने विश्व में विश्व धर्म सम्मेलन जो शिकागो में हुआ था उसमें कब भाग लिए थे? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में भाग लिए थे। उलट करके क्वेश्चन पूछा जाता है कि अठारह सौ तिरानवे में जो विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था उसमें भारत की ओर से किसने भाग लिया था? तो स्वामी विवेकानंद ने भाग लिया था। अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स, देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब तथा किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए जो सर्वप्रथम है थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना मैडम बालवास, बालावास, बालावातस्की और कर्नल आलकाट के द्वारा 1875 में, कब? 1875 में आपको न्यूयॉर्क में की गई थी, ठीक है। लेकिन अगर पूछा जाए भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का जो मुख्य स्थापना का श्रेय किसे जाता है फ्रेंड, या तो कहाँ है केंद्र था, तो अड्रास मद्रास के अडियार में स्थापित किया गया था। एनी बेसेंट के में इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान था, ठीक है। तो इसका कॉन्सेप्ट क्लियर रखें कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब तथा किसके द्वारा की गई थी, तो इसका स्थापना है जो फ्रेंड्स 1875 ईस्वी में, ठीक है, न्यूयॉर्क में किसके द्वारा, तो बालावातस्की और कर्नल अल्काट के द्वारा की गई थी। अगर भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ पूछा है फ्रेंड्स पूछा जाए तो मद्रास के अडियार में स्थापित किया गया था, ठीक है। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका पैंसठ नंबर सवाल है कि भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी को किसके प्रयत्नों से सफलता मिली थी। अभी बताया था फ्रेंड्स कि आपका एनी बेसेंट का बहुत योगदान रहा था भारत में, ठीक है। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका है कि यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक किन्हें माना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सॉरी आंसर हो जाएगा हेनरी विवियन डेरोजियो को। यंग बंगाल आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो हेनरी विवियन डेरोजियो थे। अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका है कि विधवा पुनर्विवाह को कानूनी रूप से वैध करवाने में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका थी? बहुत अच्छा सवाल है ये। तो जो विधवा पुनर्विवाह को कानूनी रूप से वैध करवाने में जो अहम भूमिका थी ईश्वर चंद्र विद्यासागर की अहम भूमिका थी। किसकी? ईश्वरचंद्र विद्यासागर की। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि सत्य शोधक समाज की स्थापना कब तथा किसने की थी? तो ज्योतिबा फूले ने की थी फ्रेंड्स। डेट याद रखिएगा अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई थी, ठीक है। चलिए अगला सवाल और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक पूछा जाता है, ये भी याद रखिएगा कि जो गुलामगिरी पुस्तक, ठीक है, गुलामगिरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो यही आपका ज्योतिबा फूले ही, याद रखिएगा। गुलामगिरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो ज्योतिबा फूले है। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि महाराष्ट्र के किस सुधारक को लोकहितवादी की संज्ञा प्रदान की गई है? तो लोकहितवादी किसे कहा जाता है? गोपाल हरि देशमुख को कहा जाता है। कहाँ के थे? महाराष्ट्र के थे समाज सुधारक। सवाल नंबर सत्तर को देखिए। हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर सत्तर को देखिए। सवाल नंबर सत्तर आपका है कि सन 1800 में कोलकाता में असैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण हेतु फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो किसके द्वारा की गई फ्रेंड्स? लॉर्ड वेलेजली के द्वारा आपको की गई थी। देखिए इंपॉर्टेंट सवाल है, इसमें बहुत सारा सवाल बन रहा है। एक तो पूछा जा सकता है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ ईस्वी में। कहाँ की गई थी? कलकत्ता में। किसके द्वारा? तो लॉर्ड वेलेजली के द्वारा की गई थी। तो याद रखिएगा फ्रेंड्स। चलिए अगला सवाल को लेते हैं। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि किस अधिनियम के द्वारा भारत में शिक्षा के प्रसार हेतु एक लाख खर्च करने का अधिकार गवर्नर जनरल को दिया गया था? तो जो आपका अधिनियम था चार्टर अधिनियम 1813 में ये दिया गया था, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। किस अधिनियम के द्वारा भारत में शिक्षा के प्रसार हेतु एक लाख खर्च करने का अधिकार गवर्नर जनरल को दिया गया था? तो चार्टर अधिनियम 1813।
अगला सवाल आपको पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि लॉर्ड मैकाले की शिक्षा पद्धति संबंधित है। तो देखिए किसे अंग्रेजी शिक्षा पद्धति से पूछा जाता है कि भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा पर सर्वप्रथम किसने जोर दिया था, यानी भारत में अंग्रेजी शिक्षा लाने का श्रेय किसे दिया जाता है, तो लॉर्ड मैकाले को दिया जाता है। क्योंकि लॉर्ड मैकाले के द्वारा देखिए फ्रेंड्स आपका भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली का प्रारंभ 1835 के यहाँ पर हो लॉर्ड मैकाले के स्मरण पत्र से हुई थी, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर क्या होगा, लॉर्ड मैकाले टाइपिंग मिस्टेक हुआ है, लॉर्ड मैकाले, तो इसलिए इनको श्रेय दिया जाता है। तो इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है तो जरूर याद रखिएगा। अगर पूछा जाए कि लॉर्ड मैकाले शिक्षा पद्धति से संबंधित है तो अंग्रेजी शिक्षा पद्धति से है। और आपका जो भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली का प्रारंभ हुआ था जिसमें अंग्रेजी पर विशेष जोर दिया गया था तो 1835 के लॉर्ड मैकाले के स्मरण पत्र से हुई थी, ठीक है। आगे है फ्रेंड्स अगला सवाल 73 नंबर सवाल आपका है कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा किस वायसराय के शासनकाल में आरंभ हुआ था। तो अंग्रेजी शिक्षा का आरंभ देखिए स्मरण पत्र तैयार किया था लॉर्ड मैकाले ने, लेकिन आपको बाद में लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने अंग्रेजी शिक्षा को अनिवार्य कर दिया था, ठीक है। तो अगर इस तरह से सवाल पूछा जाए कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा किस वायसराय के शासनकाल से आरंभ हुआ था तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक हो जाएगा फ्रेंड्स। लेकिन अंग्रेजी शिक्षा लाने का श्रेय किसे जाता है, सबसे पहले इस पर जोर किसने दिया था, तो लॉर्ड मैकाले ने दिया था। तो इसका राइट आंसर आपका लॉर्ड ये हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपका है कि इस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, ठीक है। किस यहाँ पर होगा फ्रेंड्स, ठीक है, यानी किस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, तो वुड डिस्पैच अठारह सौ चौवन ईस्वी को, ठीक है। अठारह सौ चौवन ईस्वी का जो वुड डिस्पैच है उसे क्या कहा जाता है, तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। चलिए सवाल नंबर 75 को देखिए। सवाल नंबर 75 आपका है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। तो देखिए बनारस जो हिंदू विश्वविद्यालय है इसका जो शिलान्यास किया गया था आपका लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था। शुरुआत है जो किसके द्वारा किया गया था, तो लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था। ऐसे फ्रेंड्स आपको पता है कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक किसे माना जाता है, तो महद, मदन मोहन मालवीय को माना जाता है। हालांकि एनी बेसेंट का भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका थी, ठीक है। तो देखिए इसमें दो सवाल बना फ्रेंड्स, दोनों सवाल को याद रखिए किस तरह से पूछा जाए जगह पता नहीं कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में होता तो लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था, लेकिन संस्थापक किसे माना जाता है, तो मदन मोहन मालवीय को माना जाता है और इसमें एनी बेसेंट का भी महत्वपूर्ण योगदान था। चलिए अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका। अब देखिए दिवस से आपका दो प्रश्न पक्का पूछा जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है, दो या तीन भी पूछा जा सकता है, तो सबको जो मुख्य मुख्य है फ्रेंड्स आप मैं आपको करवा दे रहा हूँ, बाकी सब आप देख लीजिएगा। जैसे बार बार पूछा जाता है विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, तो 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल पूछा जाता पूछा जाएगा फ्रेंड्स, हो सकता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है जो एक, आपका यहाँ पर 21 जून होगा, जून छूट गया, ठीक है फ्रेंड्स, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। जून को मनाया जाता है कितना, तो 21 जून को। यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हुआ फ्रेंड्स, ठीक है, PDF में बना कर दूंगा, उसमें आपको ऐड कर दूंगा मैं। तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखिए कितना, इक्कीस जून को आपको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आपको मनाया जाता है। अगला सवाल है पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व मानवाधिकार दिवस है जो दस दिसंबर को मनाया जाता है। अगला पूछा जा सकता है आपका कि विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है, तो सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला सवाल पूछा जा सकता है कि विश्व मधुमेह दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, तो विश्व मधुमेह दिवस आपको चौदह नवंबर को मनाया जाता है। कब? चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। तो इसमें दो तरह से पूछा जाता है। अगर भारत में हिंदी दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स, तो आपको चौदह सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिए चौदह सितंबर को। लेकिन अगर पूछ दे आपका विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो दस जनवरी को मनाया जाता है। तो भारत में सिर्फ हिंदी दिवस मनाया जाता है कब? चौदह सितंबर को। लेकिन विश्व, पूरे विश्व में हिंदी दिवस कब मनाया जाएगा, तो दस जनवरी को मनाया जाएगा। तो दोनों का कॉन्सेप्ट क्लियर रखें। आगे सवाल है फ्रेंड्स आपका, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है, तो बहुत बार बताया हूँ फ्रेंड्स, और बार बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है। तो प्रवासी भारतीय दिवस नौ जनवरी को मनाया जाता है, क्योंकि नौ जनवरी आपका यही नौ जनवरी आपका नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को महात्मा गांधी जो साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसी उपलक्ष्य में प्रत्येक नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला सवाल आपका फ्रेंड्स, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है, तो चार फरवरी को आपको विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। याद रखिए कितना, चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, तो पंद्रह मार्च को विश्व उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। इसमें भी दो सवाल है, दोनों में कंफ्यूजन होता है, याद रखिए। अगर विश्व उपभोक्ता दिवस पूछे फ्रेंड्स तो पंद्रह मार्च को हो जाएगा, लेकिन अगर पूछे राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है राष्ट्रीय स्तर पर, तो आपको चौबीस दिसंबर हो जाए हो जाएगा। तो दोनों को जरूर याद रखिएगा। विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, तो पंद्रह मार्च को। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, तो चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है। अगला सवाल आपको पूछा जा सकता है आपका विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है या विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स, तो बाईस मार्च को मनाया जाता है विश्व जल दिवस। और आपका फ्रेंड्स कि बाईस मार्च को ही बिहार दिवस मनाया जाता है और बाईस मार्च को ही जल दिवस, विश्व जल दिवस मनाया जाता है। तो दोनों का कॉन्सेप्ट याद रखिएगा। आगे पूछा जा सकता है फ्रेंड्स का पृथ्वी दिवस यानी अर्थ डे कब मनाया जाता है, तो ये बाईस अप्रैल को आपका पृथ्वी दिवस अर्थात अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है, बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस। अगला सवाल पूछा जा सकता है आपको कि विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो तेईस मार्च को। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको तेईस मार्च को मनाया जाता है। अगला है फ्रेंड्स, विश्व टीबी दिवस कब मनाया जाता है, तो चौबीस मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल आपका है कि विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है, टॉप मोस्ट भी आई है, कब मनाया जाता है फ्रेंड्स, तो आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। अगला सवाल पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि फ्रेंड्स ये जागरूक करने के लिए भी है, तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस ये हमेशा एग्जाम में देखते हैं पूछा जाता है, तो आपका इकतीस मई को मनाया जाता है विश्व तंबाकू निषेध दिवस। इसके बाद में फ्रेंड्स विश्व पर्यावरण दिवस तो सभी जानते हैं पाँच जून को, तो ये सब है जो फ्रेंड्स आपको हमेशा रिपीट होता है, सबको मेरे ख्याल से याद भी होगा, ये याद रखिएगा। विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है, इकतीस मई को आपको मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स, आठ मार्च को मनाया जाता है, तो ये सब याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपका कि चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? तो चिकित्सा दिवस है जो कब मनाया जाता है? तो एक जुलाई को चिकित्सा दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा एक जुलाई को चिकित्सा दिवस आपको मनाया जाता है। अगला है फ्रेंड्स विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? यहाँ पर देखिए टाइपिंग मिस्टेक हुआ फ्रेंड्स, ग्यारह जुलाई को आपको विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। कब? ग्यारह जुलाई को, याद रखिएगा, ठीक है। हमारा गलती से लिखा गया था, लेकिन विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस आपको मनाया जाता है। कब? ग्यारह जुलाई, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हुआ था, ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स। और आपका चिकित्सा दिवस या डॉक्टर दिवस कह सकते हैं फ्रेंड्स, तो एक जुलाई को मनाया जाता है। चलिए अगला सवाल को लेते हैं फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तभी बताया फ्रेंड्स आठ मार्च को मनाया जाता है। अगर पूछा जाए आठ सितंबर को क्या मनाया जाता है फ्रेंड्स, तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। देखिए ये दोनों इंपॉर्टेंट है। एक तो पूछा जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस फ्रेंड्स, तो देखिए इसमें ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। अ से अंतर्राष्ट्रीय होता है फ्रेंड्स, अ से आठ होता है, और म से महिला होता है, म से मार्च होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को, और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस का मनाया जाता है तो डेट तो आठ ही है, लेकिन सितंबर महीना मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस आठ सितंबर को मनाया जाता है। अगला सवाल है फ्रेंड्स, आप सवाल है फ्रेंड्स ये भी पूछा जाता है कि विश्व स्तनपान दिवस कब मनाया जाता है? तो एक अगस्त को विश्व स्तनपान दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब? एक अगस्त को मनाया जाता है। अगला सवाल आपका है फ्रेंड्स कि विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? तो नौ अक्टूबर को विश्व डाक डाक दिवस मनाया जाता है, विश्व डाक दिवस, ठीक है फ्रेंड्स। अगर पूछा जाए आपका राष्ट्रीय डाक दिवस कब मनाया जाता है तो दस अक्टूबर को मनाया जाता है। तो दोनों याद रखिएगा, विश्व डाक दिवस पूछेगा तो नौ अक्टूबर होएगा फ्रेंड्स, और राष्ट्रीय लेवल पर डाक दिवस तो आपका दस अक्टूबर को हो जाएगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। विश्व खाद्य दिवस कब है? तो सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला है फ्रेंड्स आपका कि विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? एक है विश्व पर्यावरण दिवस है फ्रेंड्स आपका पर्यावरण, तो पाँच जून का पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। लेकिन अगर पूछा जाए विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है तो छब्बीस नवंबर को आपको विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस मनाया जाता है। छब्बीस नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है, वो भी याद रखिए। भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है तो आपको छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है, ये भी याद रखिए छब्बीस नवंबर को। तो दो है फ्रेंड्स आपका, जिस दिन आपका संविधान दिवस मनाया जाता है, भारतीय संविधान दिवस, उसी तारीख को विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस भी मनाया जाता है। चलिए नाइन्टी नाइन को देखिए फ्रेंड्स, आपका है सशस्त्र सेना झंडा दिवस, ये पूछेगा सशस्त्र सेना झंडा दिवस अगर आपसे पूछा जाए तो सात दिसंबर को मनाया जाता है, सशस्त्र सेना झंडा दिवस सात दिसंबर को। इस वीडियो का लास्ट सवाल को देखिए फ्रेंड्स कि किसान दिवस कब मनाया जाता है, तो तेईस सितंबर को आपको किसान दिवस मनाया जाता है। किसके अवसर पे? तो चौधरी चौधरी चरण सिंह के जयंती के अवसर पर ही आपको मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष तेईस सितंबर को किसान दिवस। तो देखिए फ्रेंड्स टॉपिक वाइज करके मैं आपको MASTER VIDEO प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्रेंड्स। आपको शाम तक एक MASTER VIDEO और प्रोवाइड कराऊंगा फ्रेंड्स, उसके बाद कल दो तीन MASTER VIDEO प्रोवाइड कराऊंगा, तो उसमें आपको science का भी प्रश्न शामिल करेंगे फ्रेंड्स, ज्योग्राफी का, पॉलिटिकल science का, सबका मैं करूँगा। तो ये सब टॉपिक से पक्का प्रश्न आएगा फ्रेंड्स, तो सबका कॉन्सेप्ट आप लोग क्लियर करके रखें। और इस वीडियो के इसका PDF फ्रेंड्स आओ मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल देता हूँ, वहाँ पर देख लीजिएगा। और बहुत सारा प्रैक्टिस सेट देखने के लिए फ्रेंड्स वीडियो के नीचे जो मेरा वेबसाइट है, वेबसाइट का नाम आप लोग को पता है फ्रेंड्स, GK Mastermind है, खोलिए गूगल पे तो खुल जाएगा, उस पर बहुत सारा प्रैक्टिस सेट है जिसमें हिंदी का प्रैक्टिस सेट भी शामिल, तो आप उस पर जाकर के अवश्य देखिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।